Hello students, alternating current chapter के एक टॉपिक को आज हम लोग डिस्कस करेंगे और यह टॉपिक है AC circuit containing resistance only. और सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इस टॉपिक में हमें करना क्या है। इस टॉपिक में हम लोग एक सर्किट का कंस्ट्रक्शन करेंगे जिसमें आपको एक एक रेजिस्टेंस दिखलाई पड़ेगा और उस पर ईएमएफ एज ए सोर्स होगा। अब आपको क्या करना है कि इन दोनों का corresponding EMF versus current, EMF versus current, आपको इनका करस्पॉन्डिंग ग्राफ दिखलाना है, यहाँ पर इनका एक्सप्रेशन को जानना है और सबसे इम्पोर्टेंट फेजर डायग्राम क्या होगा इनका करस्पॉन्डिंग, जैसा कि हम लोग डायग्राम पर देख रहे हैं, इसे हमें फिर से बनाना है। तो इस पर हमारा डिस्कशन फिर से आएगा, बट हम लोग पहले बिगिनिंग पर जाते हैं। So AC circuit containing resistance only, जैसा कि हम डायग्राम देख पा रहे हैं, this is a AC circuit, alternating source is supplied here and there is only a there is a resistor here. So this is called AC, uh, AC circuit containing resistance. Okay, as shown in figure, suppose a resistor or resistance capital R, this is R, is connected to a source of alternating EMF E is given by E equal to E naught sin omega t. ये हमें अच्छी तरह से मालूम है, uh, right. Such a circuit is known as a purely resistive circuit. इसे हम लोग प्योरली रेजिस्टिव सर्किट भी कहते हैं क्योंकि हम ऑलरेडी हम लोगों ने रेजिस्टेंस अप्लाई कर रखा है, रेजिस्टेंस प्योरली है यहाँ पर। If I be the current in the circuit, क्योंकि यहाँ पर देखिए सोर्स है तो ऑब्वियस है करंट का फ्लो तो होगा, और सपोज यह करंट I है in at instant time small t, then potential drop across resistance R will be I R. देखिए ये तो हम लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि पोटेंशियल ड्रॉप इसके अक्रॉस क्या होगा। देखिए सर्किट तो पूरी तरह से सीरीज है, जो करंट फ्लो होगा उसको हम लोगों ने आई माना है और रेजिस्टेंस है इसका कैपिटल आर। जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा हमें मालूम है पोटेंशियल का formula V equal to I R, Ohm's law के अकॉर्डिंग, तो हम लोग लिख रहे हैं potential drop is I R और ये हमें यहाँ से मिला है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, according to Kirchhoff's loop rule. आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी वाले टॉपिक में ज़रूर समझ लिया है, मैंने ऑलरेडी इसका वीडियो अपलोड कर रखा है। और किरचॉफ्स लूप रूल जो भी होता है उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, हम लोग थोड़ा लूप लूप रूल को थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। लूप रूल क्या आता है कि कोई एक, जैसा कि आप ये सर्किट देख पा रहे हैं, या एक लूप है और इस सर्किट में जो भी ईएमएफ होंगे और जो भी रेजिस्टेंस होंगे उसके अकॉर्डिंग हमारा डेफिनेशन बनता है the sum of EMFs is equal to the sum of product of current and resistances. तो ये इसका डेफिनेशन है।
आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं इस, इस सर्किट में जो ई एम एफ है that is E naught sine omega t और करंट है आई और रेजिस्टेंस है R. So we can write E M F that is E naught sine omega t that is equal to I R. अब आपको समझ में आ रहा होगा कि अकॉर्डिंग किरचॉफ्स लॉ हम लोगों ने इस वाले पार्ट को लिखा है E naught sine omega t into I R, जो कि आपको समझ में आना चाहिए। चलिए, सो अब हमें क्या करना है, आई फाइंड करना है। देखिए हमने ऑलरेडी बताया कि हमें आई और E M F that is E, इन्हें हमें फाइंड करना है, इनके एक्सप्रेशन को और उसके हेल्प से करस्पॉन्डिंग ग्राफ और फेजर डायग्राम बनाना है। तो हम लोगों ने फाया अभी I equal to E naught by R sine omega t. E naught by R क्या होता है, दिस इज आई नॉट. हमारा जो ई एम एफ है वह पिक है, तो इसका करस्पॉन्डिंग करंट भी पिक होगा and this is I naught sine omega t. Okay right, जैसा कि यहाँ बतलाया गया है what is I naught, so maximum और the peak value of A C. Okay right, अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है कि इक्वेशन टू में हमने देखा I naught sine omega t और स्टार्टिंग में हमने ई एम एफ का जो एक्सप्रेशन देखा हुआ है E naught sine omega t. हम देख पा रहे हैं कि दोनों का जो फेज है वह ओमेगा टी है, दोनों का जो फेज है साइन के रेस्पेक्ट में ओमेगा टी है। मतलब जो फेजर डायग्राम होगा उस पर आपका जो एंगल होगा दोनों का, करंट का एंड ई एम एफ का, दोनों का सेम रहेगा, क्योंकि एंगल में जरा सा भी वेरिएशन नहीं, इनके फेज में कोई भी चेंज नहीं है। यस, इनका जो एम्पलीट्यूड है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, ये आई नोड है वो ई नोड है और ये साइन ओमेगा टी है वो भी साइन ओमेगा टी है। एंगल का जो नेचर होगा, ग्राफ का जो नेचर होगा सेम होगा, सिर्फ उसके एम्पलीट्यूड में थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। चलिए, और थोड़ा बात यहाँ समझाने का प्रयास किया गया है कि क्योंकि इनका फेज एंगल सेम है तो जब आई मिनिमम होगा तो ई एम एफ भी मिनिमम, या आप कहिए जब ई एम एफ मिनिमम होगा तो आई भी मिनिमम होगा या जीरो हो सकता है। जब आई, जब ई एम एफ मैक्सिमम होगा तो कॉरस्पॉन्डिंग आई का वैल्यू, करंट का वैल्यू भी मैक्सिमम होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। इस वाले में हम लोग देख पा रहे हैं द फिगर 7.5 बी, यहाँ पर आप देखिए 7.5 B shows the phasor diagram for a respective AC circuit, right? Both the phasor E and I are in the same direction. देखिए पिछले वीडियोस जो हमने आपको बताया कि ये दोनों तो आ, ऐसे स्केलर होते हैं, लेकिन वेक्टर का साइन दिखला दिया गया। इसका मतलब क्या है, क्योंकि इस कंडीशन में अभी जो हम लोग फेजर डायग्राम, जो हमारा केसेस है जिसे हम लोग एक फेजर डायग्राम में जब इसे इंडिकेट करते हैं तब ये वेक्टर का फॉर्म ले लेता है, क्योंकि इनके पास एक मैग्नीट्यूड भी है, दोनों का अपना अपना, एक का पीक वैल्यू देखिए ई नोड है, दूसरे का आई नोड है, और दोनों का एक स्पेसिफिक एंगल है, डायरेक्शन है, that is omega t respect to X axis. तो वेक्टर का डेफिनेशन होता है, मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, इसलिए ऐसा दिखला दिया गया और कोई प्रॉब्लम नहीं है। Making angle omega t with X axis, the phase angle between them is zero. क्यों जीरो है? तो आप यहाँ देखिए ये भी ओमेगा टी, ये भी ओमेगा टी, कोई डिफरेंस नहीं है, सेम एंगल है, सो एंगल डिफरेंस इज जीरो। अगर इसके कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ को आपको ड्रॉ करना है तो आप कैसे ड्रॉ करेंगे, क्योंकि देखिए इनका जो एम्पलीट्यूड है, एक ई नोड है, दूसरे का आई नोड है। थोड़ा एम्पलीट्यूड को आप चेंज करिए, आई नोड को यहाँ रखिए और ई नोड को थोड़ा सा ज़्यादा रखिए और राइट। उसके बाद इनका कॉरस्पॉन्डिंग साइनसोइडल का जो नेचर होता है उसके अकॉर्डिंग हम लोग उसको ड्रॉ कर देंगे। आप इस वाले पार्ट को डिवाइड करिए एंगल को 0 से 90 degree, 180 degree, 270 and two pi that is 360 degree, इतने पार्ट में करिए जहाँ से आपका वन कंप्लीट साइकिल बन जाए। और इसके बाद हमें इनका करस्पॉन्डिंग फेजर डायग्राम भी बनाना है। और फेजर डायग्राम कैसे हम लोग समझेंगे, तो देखिए फेजर डायग्राम में आइए अब इसके करस्पॉन्डिंग फेजर डायग्राम को भी साथ साथ समझते हैं। फेजर डायग्राम में आपको क्या करना पड़ता है, तो आप इस हमेशा एक्स और वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लीजिए और इस पर आपको करंट और ईएमएफ को दिखलाना है साथ साथ, और जो भी सारा इनके, इनका जो भी नेचर है उसको साथ साथ आपको समझाते हुए इसे ड्रॉ करना होगा। तो हमने देखा कि I equal to I naught sine omega t, E equal to E naught sine omega t, दोनों का फेज सेम है। तो हम लोगों ने क्या किया, एक लाइन ड्रॉ किया अपने मन से, एक स्ट्रेट ड्रॉ करिए और दोनों का एंगल क्या है ओमेगा टी, आई नोट के लिए भी ओमेगा टी, ई नोट के लिए भी ओमेगा टी, और इनका जो एम्पलीट्यूड है थोड़ा सा डिफरेंस है, तो आप एक एरो यहाँ दिखला करके आप ऐसे कर दीजिए, this value is I naught sine omega t and this is indicating E naught sine omega t. इस वाले फेजर डायग्राम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों का लाइन आप ड्रॉ करेंगे और दोनों का डायरेक्शन सेम होगा और दोनों का फेज एंगल भी सेम होगा, सब कुछ सेम है। और उनका जो कॉरस्पॉन्डिंग मैग्नीट्यूड है उसे आप यहाँ दिख, दिखला देंगे, क्योंकि एग्जाम में अक्सर आपको फेजर डायग्राम मिलेंगे। और आज ये हमारा alternating Current का जो पहला फेजर डायग्राम है, इसके बाद।